नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम अदिति है and welcome back to the circle of life tarot. आज का टॉपिक जो है फिर से मेरे प्राइवेट personal reading के लिए जो क्लाइंट्स आते हैं, जो उनका मोस्टली सवाल होता है, क्या मुझे ये रिश्ते में रहना चाहिए या नहीं, वही सवाल जो है मैं आप लोगों के लिए पूछूंगी। अगर आप यहाँ पे रिटर्निंग है, ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, बेल आइकॉन दबाया है, तो thank you so much. अगर आप यहाँ पे नए हैं तो welcome to the circle of life tarot. Bell icon ज़रूर दबाएं। रोज़ मैं वीडियो अपलोड करती हूँ हिंदी में एंड इंग्लिश में भी करने की कोशिश करूँगी। अगेन ये general reading है, सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। अगर आप मेरे साथ personal reading चाहते हैं, टैरो सीखना चाहते हैं, चार्म्स रीडिंग सीखना चाहते हैं, ओरेकल कार्ड रीडिंग सीखना चाहते हैं, तो जो WhatsApp नंबर है वीडियो में मैं थोड़ी थोड़ी देर में डालती हूँ, उसी पे जो है आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। There is और कोई जगह, there is no other way how you can get in touch with me. All right, sit back, relax, and let's get into the reading. Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine messages which are in the highest good for my viewers and questions regarding their person. ये मेरी उंगली को थोड़ी सी चोट आई है, इसीलिए जो है मुझे टेप करने को बोला है। नथिंग टू वरी, बट आप लोग मुझे <laughs> मैसेजेस में पूछेंगे कि क्या हुआ है, तो होपफुली टू थ्री डेज में ये ठीक हो जाएगा। ऑल राइट, रिलैक्स होके जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनके बारे में सोचें। क्विकली जो है हम relationship की एनर्जी देखेंगे। मैग्नीफायर है, take a closer look, analyse things are not what they seem. हे भगवान, कार्ड्स मैं आपके सामने निकालती हूँ, जैसे कार्ड्स आएंगे वैसे ही पढ़ूंगी। अगर आपको लगता है कि शायद ये मेरी स्टोरी लाइन नहीं है तो आप लोग इसको you know disregard करें। अगर ये आपसे मैच होता है और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आप सच्चाई फेस करने की मूड में नहीं है, तो आप प्लीज़ इसको uh, मत देखें। बट जैसे कार्ड्स आएंगे मैं वैसे ही पढ़ूंगी, किसी ना किसी की सच्चाई होगी। तो बहुत लोग जो हैं अनसब्सक्राइब कर देते हैं, नाराज़ हो जाते हैं। ये general reading है, हंड्रेड परसेंट सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। बट ओवरऑल आप लोगों की relationship एनर्जी ऐसी है which says कि जैसी चीज़ें हैं उसको थोड़ा सा क्लोजर लुक देखें, सिचुएशन uh, को जो है एनालाइज करें एंड जैसे आपको लगता है वैसे चीज़ें नहीं हैं। चीज़ें पॉजिटिव भी हो सकती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं, वो हम आगे जाके देखेंगे। स्ट्रेट ऑफ the bat मुझे यहाँ लग रहा है कि कुछ ना कुछ आपके relationship में प्रॉब्लम्स है।
एक्सटर्नल फैक्टर्स, एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस हो सकता है। यहाँ पे भी देखो तीन फुट तीन फिंगरप्रिंट्स हैं, तो कुछ ना कुछ आपको लग रहा है, ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे आपको शायद आपके पार्टनर पे शक या डाउट है, या आपको लग रहा है कि कुछ चीज़ें जो है राइट नाउ ठीक नहीं हो रही हैं। आपकी ये relationship को लेके एनर्जी क्या है, आपके इंसान की ये relationship को लेके एनर्जी क्या है? कल भी यही आया था आपकी एनर्जी में। आपके इंसान की एनर्जी आउल है। ऑल राइट, मैग्नीफायर का मतलब ये भी है कि आपके इंसान आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपके बर्ताव पे, आपके बिहेवियर पे जो है वो बहुत you know attention डाल के देख रहे हैं। आपकी एनर्जी डाइस है यहाँ पे, risky gamble player giving them a chance. आपकी एनर्जी ऐसी है जहाँ पे आपको लगता है कि ये इंसान के साथ relationship में रहना बहुत रिस्की होगा। अम, एक गेम खेल रहे हैं आप अगर आप ये इंसान के साथ relationship में रह रहे हैं। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनको एक और चांस देना है या नहीं देना है। आपके इंसान की एनर्जी यहाँ पे आउल है। Wisdom, spiritual message, look for signs, face the shadows. आपके जो इंसान है वो रात को काफ़ी जागे रहते होंगे। एक ऐसे इंसान है जो सोसाइटी के तौर तरीकों से थोड़ा अलग होंगे। जैसे हम बोलते हैं ना कि अभी आउल एक पक्षी है, लेकिन एक ऐसा पक्षी है जो नॉर्मल पक्षियों के जैसे नहीं होता। ये इंसान जो है इन्होंने आप पे नज़र बना के रखी हुई है कि आप क्या कर रहे हैं, किधर जा रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं। अगेन ये इंसान जो है इनको एक ऐसे एनर्जी में आए हैं जहाँ पे या तो उनको खुद अपनी जो शैडो सेल्फ है, अपना जो अ, कुछ वुंड्स हैं उनके अंदर जिसको उनको हील करना है, या relationship में जो है आप लोगों की एक ज़रूरत है relationship को हील करने की, या तो ये relationship में आपने एक दूसरे को ओपनली बताया नहीं है आप क्या फील कर रहे हैं। अब्यूजिव relationship हो सकता है, फिजिकली अब्यूजिव relationship हो सकता है, एक ऐसा relationship हो सकता है जहाँ पे चीज़ें सही नहीं है और वो चीज़ों को सही करने के लिए जो हमको इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ता है, खुद को हील करना पड़ता है, खुद को चेंज करना पड़ता है, वो वाली एनर्जी जो है आपके इंसान की नहीं है। आपके इंसान ऐसे हैं ना जो शायद आपको हमेशा हर फॉल्ट आपका है, हर गलती आपकी है, चीज़ों को सुधारना है तो आपने सुधारना है, मैं तो सर्वगुण संपन्न हूँ। फॉर सम ऑफ you all एक ऐसी एनर्जी हो सकती है जहाँ पे आपके इंसान गलत बिहेव करके भी आपको ही ब्लेम करते हैं। ऑल राइट, um, टैरो से जो है देखने की कोशिश करेंगे कि आपकी ये relationship को लेके क्या एनर्जी है। और वही मैं शफल नहीं कर पा रही हूँ। ओके, आपके इंसान की ये relationship को लेके ओवरऑल एनर्जी टैरो से देखते हैं, फिर आपकी एनर्जी देखते हैं, आपके इंसान की एनर्जी देखते हैं, फिर पूछेंगे आपको relationship में रहना चाहिए या नहीं, उनके इरादे भी देखेंगे। अरे कल नया डेक है और कल की जो रीडिंग है वही रीडिंग के कार्ड्स थोड़े-थोड़े वापस आ रहे हैं। फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, ओवरऑल एनर्जी relationship की। ये relationship में प्यार कम है, अ, या तो आप लोगों को दूसरे लोगों का सपोर्ट नहीं है relationship को लेके, इसीलिए जो है आप दोनों, अम, अ, अकेले हो गए हैं। एक ऐसी एनर्जी है कि आप लोगों ने दूसरे लोगों से झगड़ के एक दूसरे के साथ relationship बनाया है और अब आप लोगों के relationship में प्रॉब्लम हो रही है और वापस कैसे जाना है वो वाली एनर्जी है। तो सम ऑफ you all एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपको लगता है कि आपके इंसान जो है आपको, अ, अहमियत नहीं देते हैं, आपको केयर नहीं करते हैं, आपकी फिक्र नहीं है, उनके ही बारे में सोचते हैं। एक ऐसी एनर्जी है, again energies can be exchange. या आपके पार्टनर को लग रहा है कि आप जो है उनको छोड़ के अपनी चीज़ें कर रहे हैं, अ, you know, अ, अपने पे फोकस कर रहे हैं और ये relationship पे फोकस नहीं कर रहे हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की यहाँ पे एनर्जी हो सकती है। What are your energies in the relationship? Oh, energies आप दोनों की ना काफ़ी बुरी नहीं है। आपकी एनर्जी जो है यहाँ पे, अ, टेम्परेंस की एनर्जी है, सैजिटेरियस एनर्जी है यहाँ पे। आप ये relationship में एक बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे हैं, आप ये relationship में रिकंसिलिएशन चाहते हैं, रिकंसिलिएशन की कोशिश कर रहे हैं। आप चाहते हैं कि ये relationship में जो, अ, you know, अ, आप लोगों का एक ऐसा relationship हो सकता है कि एक छोटी बात से बहुत बड़ा बम फटता है और आपके relationship में प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो आपकी ऐसी एनर्जी है कि आप बैलेंस करना चाहते हैं। अगेन आपको पता है कि जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं ये इंसान से रिश्ता बनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन तो भी जो है you are trying to find a balance. Temperance का यही मतलब है लिटरली तेल और पानी को मिक्स करना, बहुत धीरे धीरे जो है चीज़ों को लाइन पे लाना। अ, जैसे मैं आपको how do I explain temperance का क्या मतलब है?
अगर आपके पास एक छोटी शीशी है और उसमें आपको एग्जैक्टली 2.5 एमएल पानी भरना है, तो आप एक बूंद, एक बूंद, एक बूंद करके उसमें पानी भरेंगे धीरे-धीरे, ताकि वो एग्जैक्ट वो लेवल पे आए। तो आप ये relationship में वो लेवल चाहते हैं, वो बैलेंस चाहते हैं। अगेन यहाँ पे I can see lilies, you know आप ये relationship में पैशन भी बहुत फील करते हैं। अम, एक ऐसी एनर्जी है, आपको लगता है कि आपको ये रिश्ते को आगे लेके जाने के लिए दो नावों पे पैर रखना होगा। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपको पता है कि मे बी 100% आप ये इंसान के नहीं हो सकते या 100% ये relationship आपका नहीं हो सकता। इवन देन आपकी एनर्जी ऐसी है कि अ, दोनों चीज़ों को हम बैलेंस करके च-, चलेंगे। यहाँ पे अगर आप ये फेरी के पैर, एंजल जो है, अगर उनके पैर देखते हैं तो एक ज़मीन पे है, एक पानी पे है, है ना। आपको दोनों चीज़ों को ग्राउंड बैलेंस करके रखना पड़ेगा। आपकी सिक्योरिटी, आपकी स्टेबिलिटी, आपका सोसाइटी में नाम, उसको भी आपको बैलेंस करना है, और आपके इमोशंस जो है, वाटर है, अपने इमोशंस को भी बैलेंस करना है। तो आपके ओवरऑल relationship को एनर्जी, relationship को लेके एनर्जी यही है कि आपको जो है ये relationship को मेंटेन करके चलना है। Again for some of you all, आप लोगों को एक सेकेंड चांस ऑलरेडी मिला है या आप लोगों का रिकंसिलिएशन हुआ है, पीछे सन की एनर्जी है। ये relationship में आपको हैप्पीनेस बहुत मिलती है, लेकिन ऑन एंड ऑफ वाली एनर्जी जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है आपके पार्टनर की, सोलमेट ट्विन फ्लेम की एनर्जी है। आपके पार्टनर भी रिकंसिलिएशन चाहते हैं, आपके पार्टनर भी ये relationship को बहुत मानते हैं। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आप लोगों को एक पास्ट लाइफ कनेक्शन फील होता होगा, लेकिन मुझे ऐसे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है वो चाहते हैं कि आप उनकी तरफ आएँ और ये रिकंसिलिएशन करें। ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे आपके इंसान जो है may be again you know उनको सेल्फ एस्टीम इशू हो सकता है, खुद की सिक्योरिटी का इशू हो सकता है। एक ऐसे इंसान है जिनको लगता है कि मे बी वो किसी के प्यार के काबिल नहीं है, तो ये इंसान को हमेशा आपकी तरफ से एक अश्योरेंस लगता होगा कि नहीं आ, मैं आपको मिलना चाहती हूँ, हम मिलेंगे, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो ये इंसान जो है ये चाहते हैं कि आप इनके पास वापस आएं और आप इनको चूज़ करें, आप रिकंसिलिएशन की बात करें। अगेन ये इंसान जो है आपकी तरफ से एफर्ट और एनर्जी ये relationship को चाहते हैं। आप बचपन के फ्रेंड्स हो सकते हैं, आप लोगों का बहुत पुराना जो है एक रिश्ता हो सकता है। Alright, let me see.
Cancer, Scorpio, Pisces, water energy भी है यहाँ पे। ये relationship को लेके आपके इरादे क्या हैं? वर्ल्ड, आपके इंसान के relationship को लेके इरादे क्या हैं? ओके, ये इंसान आपसे रियूनियन चाहते हैं। ये ना आप ऐसे इंसान के साथ हैं जो, अ, जहाँ पे अगर मुझे यहाँ पे डाइस दिख रहा है ना, तो ये इंसान ऐसे हैं जो, अ, बहुत, अ, अनप्रिडिक्टेबल हैं। अ, उनको ना जैसे उनकी ऐसी एनर्जी है, एरीज एनर्जी हो सकती है यहाँ पे, Taurus, Leo, Aquarius and Scorpio हो सकता है। आपके इंसान जो है रिस्क लेना चाहते हैं, कभी कभी बोलते हैं कि सब छोड़ छाड़ के चलो, you know छलांग मार देते हैं, एक दूसरे के साथ भाग जाते हैं, और फिर कभी बोलेंगे कि मुझे आप पे भरोसा ही नहीं है, आप मेरे पे चीट कर रहे हैं, आप कहीं और हैं। तो इनकी बहुत कंफ्यूजन वाली एनर्जी है। आप ये relationship, आपके यहाँ पे फिर से मेजर अरकाना आया है। आप ये relationship से क्या चाहते हैं? आप ना एक फुल सर्कल, आप जो ये on and off, on and off से थक गए हैं, आप एक स्टेबिलिटी चाहते हैं। आप चाहते हैं कि ये जो ऑन एंड ऑफ हमारा है वो खत्म हो and we come to a completion, एक ऐसा कंप्लीशन जहाँ पे शांति हो, सुकून हो कि बस अब पता है कि हम दोनों हैं, हम दोनों का relationship है और बात खत्म हो। अगेन अगर लॉन्ग डिस्टेंस relationship होता है तो आप दोनों एक दूसरे की तरफ जरूर आना चाहते हैं। ये इंसान की जो है आपको लेके इरादे क्या हैं? दो कार्ड्स, दो of pen, ouch, what is the Seven of Swords about? Oh no, third party situation यहाँ पे बहुत बहुत स्ट्रांग है। आपके इंसान को लेके इरादे क्या है? ओके, you know what, आप बहुत अच्छे हैं। <laughs> जो ये वीडियो देख रहे हैं ना, आप बहुत अच्छे हैं, ठीक है। आपके relationship को लेके, अ, एक्सपेक्टेशन क्या है, इरादे क्या है? आप जो ना ये ईगो, ये चिड़चिड़, ये इंसान जो ईगो में आते हैं, फिर आपको कटु बोलते हैं, तंग करते हैं, फिर आपसे you know power energy ले लेते हैं, आप मैसेज करते हैं फिर ये मैसेज नहीं करते हैं, फिर आप गिव अप करते हैं, फिर ये इंसान वापस आते हैं। तो वो वाली जो एनर्जी है ना, आप वो एनर्जी से निकलना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपका जो ये जो ईगो बैटल्स जो है, जो एम्प्टी विक्ट्री है, जो बार-बार जो ये चिड़चिड़ आप लोगों में होता है, उस वो जो बोझ है ना, वो बोझ से आप निकल के एक हैप्पी हेल्दी relationship को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं।
आपके इंसान जो हैं एयर साइन हो सकते हैं, टॉरस, वर्गो, ई एयर साइन हो सकते हैं, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। मैं यहाँ पे टॉरस का कार्ड देख रही थी इसीलिए Gemini, Libra, Aquarius. Fire sign हो सकते हैं एरीज, लियो, सैजिटेरियस। एरीज यहाँ पे काफ़ी स्ट्रांग है, जेमिनाई भी स्ट्रांग है। आपके इंसान जो हैं, आप ये relationship में सुकून चाहते हैं, आप ये relationship में बैलेंस चाहते हैं। आप जो ये अप एंड डाउन वाली एनर्जी है ना, इन एंड आउट वाली एनर्जी, वो एनर्जी से आप बिल्कुल थक चुके हैं। ऑलराइट, I am sorry, आपके इंसान की एनर्जी मुझे नहीं अच्छी लग रही है। ये इंसान के आपके लिए इरादे क्या है? Two of pentacles, seven of swords and queen of pentacles. Two of pentacles की एनर्जी की दोनों नाव में पैर रख के जाना है, ये बहुत स्पेसिफिक एनर्जी है। उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे ये इंसान ऑलरेडी मैरिड है या इनके घर में एक फेमिनिन एनर्जी है जो ये रिश्ते को नहीं मान रही है। ये इंसान जो है, या ये उन लोगों के साथ भी रहेगा जहाँ पे आपको पता नहीं है कि ये इंसान मैरिड है या इनकी जो मदर है वो ये रिश्ते से गवारा नहीं है। इसीलिए मैग्नीफाइंग ग्लास आया है कि take a closer look. For some of you शायद आपको पता भी है कि ये इंसान ऑलरेडी मैरिड है। Two of pentacles, seven of swords and queen of pentacles. ये इंसान जो है आपको भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आपके इंसान आपको भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं और उनके लाइफ में जो थर्ड पार्टी एनर्जी है उसको भी रखना चाहते हैं। This can also be a masculine energy. ये इंसान की सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान जो है थर्ड पार्टी को बताते, थर्ड पार्टी को पता ही नहीं है कि ये इंसान आपके साथ है। ये इंसान ने थर्ड पार्टी से छुपाया है, या तो उनकी वाइफ हो सकती है, बहन हो सकती है, बॉस हो सकती है, मदर हो सकती है, उससे छुपाया है कि ये इंसान आपकी तरफ है। ये इंसान जो है इनको भी बैलेंस करके चलेंगे और आपको भी बैलेंस करके चलेंगे। कार्ड्स मैंने आपके सामने शफल किए हैं, है ना। तो आपके इंसान ऐसे हैं जो दोनों नाव में पैर रख के चलना चाहते हैं और बहुत प्रैक्टिकल इंसान है, बहुत प्रैक्टिकल डिसीजन लिया है। यहाँ पे जो है पानी इमोशंस की तरफ उनका पीठ है। जो ये उन्होंने ये डिसीजन लिया है कि भाई सोसाइटी है, बच्चे हैं, बीवी है, बीवी ने सैक्रिफाइस किया है, भी बीवी घर चलाती है, तो मैं बीवी को क्यों छोड़ूं, या मदर है, मदर ने इतना किया है, मदर को क्यों छोड़ूं, और आपसे भी प्यार करता हूँ, आपसे भी सोल कनेक्शन फील होता है, आपसे भी you know reconciliation चाहिए है, एक सोलमेट ट्विन फ्लेम की एनर्जी है। तो आपके जो इंसान हैं वो दोनों नाव में पैर रख के चलना चाहते हैं। तो मे बी इसीलिए जो है आप एक कंप्लीशन चाहते हैं, इसीलिए आपको ये फाइव ऑफ पेंटिकल्स की ओवरऑल एनर्जी आई है बिकॉज़ जब ये इंसान का टाइम और अटेंशन दो चीज़ों में बटा है, है ना, कि ये वो यहाँ पे भी उनको संभालना है, आपके यहाँ भी संभालना है, तो ये जो यू नो बैलेंस जो है ये इंसान कभी कर पाते हैं, कभी नहीं कर पाते हैं। और इसीलिए जो है आपके relationship में lack of balance, lack of energy, ये वाली एनर्जी आ रही है। And then face the shadows. इसीलिए आपकी इंसान की यही एनर्जी आ रही है कि इनकी जो छुपी हुई चीज़ें हैं इस पे जो है इनको काम करने की ज़रूरत है। Let's very quickly find out what is the future. अगर आप ये relationship में रहते हैं तो ये इंसान का आपके लिए क्या, हाउ विल इट बी, आपका relationship क्या होगा, और उसी से हम देखेंगे कि आपको ये relationship में रहना चाहिए है, है या नहीं। अगर आपको पता नहीं है कि ये थर्ड पार्टी सिचुएशन में है तो that is a high possibility कि ये हैं। या तो आप इनसे डायरेक्टली पूछें या आप किसी से, मुझसे किसी और से tarot reading ले सकते हैं अपने सिचुएशन को क्लैरिटी पाने के लिए। अगर आप ऑलरेडी एक थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं तो आपको पता है कि झगड़ा इसी के कारण हो रहा है कि ये इंसान आपको खुद कोई बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं तो आपको क्या बैलेंस करेंगे। अगले नेक्स्ट जो है थ्री मंथ्स में ये इंसान की आपके लिए क्या एनर्जी होगी, आपके relationship में क्या होगा। ओह okay, four of wands jumper आया है। अगेन ट्विन फ्लेम सोलमेट की एनर्जी है, सेलिब्रेशन की एनर्जी है, कमिंग इनटू यूनियन की एनर्जी है, स्टेबिलिटी की एनर्जी है, किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं। ओ वाह, ओके। अगले थ्री मंथ्स में इनकी एनर्जी एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आपके लिए प्यार जो है इनका ओवरफ्लो होने वाला है, रिकंसिलिएशन होगा, आपको टाइम अटेंशन देंगे, relationship में एक हार्मनी होगी, एक ठहराव होगा, एक बैलेंस होगा, एक नई शुरुआत होगी आप लोगों के बीच में, जहाँ पे जो है देयर विल बी सेलिब्रेशन. जो फाउंडेशन है वो फाउंडेशन को और स्ट्रॉन्ग कैसे करना है, और आपके इंसान जो है ना वो ही इसमें एफर्ट डालेंगे। आपके इंसान ये relationship को और स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेंगे। एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपको लगेगा कि ये इंसान आपकी तरफ आ रहे हैं, ये इंसान अ, एक पार्टनरशिप की अ, खोज में है। आप लोग इकट्ठा काम कर सकते हैं, मे बी इकट्ठा नया एक बिजनेस स्टार्ट करेंगे, बट ये इंसान जो है अगले तीन महीने में आपकी तरफ आएंगे, आपको प्यार देंगे, आपको टाइम देंगे, आपको अटेंशन देंगे। अ, आपको लगेगा कि आप दोनों, you all both are on the same side of the team, right? तो I think what you should do is you should try to focus. आपको क्या करना है, आपको एक बैलेंस स्ट्राइक करने की कोशिश करनी है, आपको एक ऐसी एनर्जी में आना है जहाँ पे आप जो है आपके इंसान को बहुत क्लियरली बता दें कि मुझे कम से कम रिश्ते में ये चाहिए है, अगर आप दे सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो it is okay, because the world card is also the card of ending, but it is also the card of a completion and of fulfilment. तो एक कुछ ना कुछ एंड होता है, एक साइकिल एंड होता है, लेकिन वो इस ढंग से एंड होता है कि जैसा आपको चाहिए है वैसा एंडिंग होता है, राइट right? इसीलिए यहाँ पे मुझे जो है काफ़ी अच्छे कार्ड्स दिख रहे हैं कि ये इंसान जो है आपकी तरफ बहुत स्ट्रांगली आएंगे। I am surprised, ये two of pentacles, seven of swords, queen of pentacles देख के जो है मैं थोड़ा सा you know worried थी आप लोगों के लिए, बट जैसे मैंने कहा इनके इरादे जो हैं आपके लिए आ, फूल के इरादे हैं। फूल के इरादे मैंने दुनिया गई भाड़ में, मैंने जो करना है मैं वो करूँगा वाली एनर्जी है। तो शायद ये इंसान जो है सारी अपनी एनर्जी, सारा अपना डर छोड़ के जो है आपकी तरफ आने की कोशिश करेंगे। ऑल राइट, वेरी इंटरेस्टिंग। तो let me ask कि क्या आपको ये इंसान के साथ कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं। All right, give me one card please. Is it in the highest good for my viewers to continue being in a relationship with their person? Knight of pentacles की एनर्जी है। It is a yes card, but एक बहुत स्लो मूविंग एनर्जी है। uh, एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे uh, चीज़ें जो हैं जिस ढंग से आप चाहते हैं उतना फास्ट नहीं जाएंगे। पेनफुली स्लो एनर्जी है, दर्द देने लायक धीरे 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 जो है चीज़ें होंगी। तो it is a yes card, the Knight of Pentacles is a yes card. ये relationship में कुछ भी हो जाए आपको थोड़ा सा स्टेबिलिटी ज़रूर मिलेगा अगले थ्री टू सिक्स मंथ्स में। ये इंसान जो है कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि आपको धीरे धीरे शायद इन पे भरोसा हो लग, भरोसा होने लग जाएगा कि मे बी मुझे ये इंसान शादी नहीं दे पाएंगे, मुझे ये इंसान हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे राइट now, लेकिन आ, मेरे लाइफ में ज़रूर रहेंगे। अगेन जब ऐसी रीडिंग आती है तो डिसीजन और चॉइस पूरा आपका है, आपका होना चाहिए। अगर आप बोलते हैं कि मैं जो भी मेरे इंसान की सिचुएशन है उसको एक्सेप्ट करके ये इंसान के लिए वेट करूंगी, नो प्रॉब्लम, आपका चॉइस है। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं थर्ड पार्टी में नहीं रह सकती, मुझे कुछ ना कुछ और चाहिए है, तो ये इंसान आपको सिक्योरिटी देंगे, लेकिन बहुत धीरे धीरे देंगे। बहुत फास्ट वाली जो है ये इंसान कि आपको एक डेफिनेट आंसर मिलेगा वैसा नहीं है। ये इंसान बहुत स्लो मूविंग है, बहुत स्टबर्न भी है, तो ये सिचुएशन को ऐसा मैनिपुलेट कर सकते हैं कि आपको भी खुश रखने की कोशिश करेंगे और आपके इंसान को भी खुश करने की कोशिश करेंगे।
आपके इंसान जो है आपसे क्या चाहते हैं, उनकी और उनकी एनर्जी क्या होगी? ओह, यूनियन। आपके सामने मैंने कार्ड्स निकाले हैं। ये इंसान जो है आपसे यूनियन चाहते हैं, केमिस्ट्री है, पैशन है यहाँ पे एंड कम्युनिकेशन है। वाओ! अगर आपने आपके इंसान से पावर बैक ले लिया है या आप चुप हो गए हैं या आप चाहते हैं कि अब मैं कुछ नहीं करूँगी, ओवरऑल एनर्जी फाइव ऑफ कप्स की है, आपने शायद एनर्जी वापस ले ली होगी। ये इंसान जो है आपके साथ यूनियन चाहते हैं, बहुत केमिस्ट्री फील करते हैं, बहुत पैशन फील करते हैं और कम्युनिकेशन है। For some of your long distance relationship हो सकता है, फॉर सम ऑफ योर या तो ये आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपके पार्टनर ट्रैवल कर रहे हैं, अम, लेकिन ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे। ओवरसीज़, अगर आप ओवरसीज़ हैं, फॉरेन कंट्री में हैं, तो भी ये इंसान कैसे ना कैसे आप दोनों जो हैं एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे। ये इंसान आपको ज़रूर मिस कर रहे हैं, एक फिजिकल यूनियन, फिजिकल केमिस्ट्री जो है चाहते हैं, बहुत पैशन फील करते हैं आपके लिए और आपके साथ यूनियन में आना चाहते हैं। So should you be with this person? Well, I think अगर आप एक कॉम्प्रोमाइजिंग एनर्जी में आ सकते हैं कि आपको जो है हंड्रेड परसेंट ये इंसान नहीं मिलेंगे, अ, तो मे बी येस आप आ सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये इंसान हंड्रेड परसेंट आपके हो तो वो वाली एनर्जी यहाँ पे नहीं है। All right, this is all I have for you. Thank you so much for watching. As always, please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see you in your next reading. Thank you so much for watching.